Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, CLT में, उन सभी क्वेश्चंस को आपके समक्ष टॉपिक वाइज प्रस्तुत कर रही हूँ। ये सीरीज नंबर 39 है। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आंसर्स लगवाए जा रहे हैं, इसको आप प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित प्रक्रिया कार्यक्रमों में से कौन सा कार्यक्रम बालक बालिकाओं के शिविर का अत्यंत आवश्यक अंग है? कैंप फायर, आखेट, आरोहण, तैराकी। तो दोस्तों, शिविर का, शिविर कार्यक्रम का कैंप फायर अत्यंत आवश्यक अंग है। Option number A correct answer. दोस्तों, कैंप फायर एक धर्मनिरपेक्ष सह शिक्षा समावेशी युवा विकास संगठन है। कैंप फायर लड़कियों के लिए अमेरिका का पहला गैर सांप्रदायिक बहुसांस्कृतिक संगठन था। इसका उद्देश्य युवाओं के बाह्य गतिविधियों पर जोर देकर उनका मानसिक एवं शारीरिक विकास करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिविर के द्वारा आप क्या सीखेंगे? उपस्थिति, कार्य, बहादुरी, अनुशासन। यहाँ पे option number C correct answer है अनुशासन। विशेष रूप से शिविर में हम अनुशासन ही सीखते हैं। शिविर के नियम कठोर होते हैं, जो व्यक्ति विशेष को अनुशासन सीखने में सहायक होता है। शिविर नियम स्पष्टतः निर्धारित किए जाने चाहिए। नियम की अवहेलना करने पर दंडित करने तथा अच्छे कार्यों के लिए पुरस्कृत करने का भी प्रावधान होना चाहिए शिविर में। शिविर के प्रारंभ होने से पूर्व ही सभी छात्रों को उक्त नियमों के बारे में पूर्ण जानकारी दे देनी चाहिए।
छात्रों को निर्देशन कक्षाओं तथा क्रियाकलाप की कक्षा में अनुपस्थित नहीं होना चाहिए तथा उनके द्वारा चार दीवारी खेल के मैदानों तथा बगीचों को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। उन्हें अपना भोजन समय पर करना चाहिए, करना होगा तथा छोटी-छोटी बातों को लेकर आपस में झगड़ना नहीं चाहिए। यह तभी संभव हो सकेगा जबकि सही देखभाल हो या नियमों का पालन सख्ती से किया जाए, अनुशासन हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिविर का अनुशासन होता है कैसा होता है? कठोर होता है। Option number B correct answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आम लोगों को किस प्रकार का कैंप अधिक से अधिक आनंददायक होता है? तो आम लोगों को किस प्रकार का कैंप आनंददायक होता है? प्राकृतिक camp camp. Option number D correct answer. Next question है, कैंप खेले कैंप खेले आवश्यकता अनुसार अनुकूल होनी चाहिए। आयु के अनुसार, कैंप प्रतियोगियों के अनुसार, यानी कैंप प्रतिभागियों के अनुसार, लिंग के अनुसार, कैंप के वातावरण के अनुसार। तो कैंप खेले किसके अनुसार आवश्यकता अनुसार होनी चाहिए? कैंप प्रतिभागियों के अनुसार। Option number B correct answer. Next question है, कैंप लगाने के लिए क्या आवश्यक है? यह उद्देश्य को प्राप्त करने वाला होना चाहिए कि यह किसी नगर से के समीप होना चाहिए, कि इसमें गिने चुने लोग होने चाहिए, कि कैंप लंबी अवधि का होना चाहिए। तो दोस्तों यह उद्देश्य को प्राप्त करने वाला होना चाहिए। Option number A correct answer. Next question है, जल प्रदूषण का प्रमुख स्रोत कौन है? वर्षा का पानी, तालाब का पानी, सीवर का पानी, नहर का पानी। तो इसमें सीवर का पानी, option number C correct answer है, जल प्रदूषण का प्रमुख स्रोत है। एंड और जैसे कि जो सीवर का पानी होता है वो शहरीकरण, औद्योगिकरण से पैदा होने वाले प्रदूषण के प्रमुख स्रोत हैं ये। सीवर का पानी, औद्योगिक एवं व्यापारिक अवशिष्ट, कृषि संबंधित क्रियाकलाप, भौतिक प्रदूषक आदि आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शिक्षा से मेरा अभिप्राय बच्चे और बड़ों के शरीर, मन और आत्मा की सर्वोन्मुखी विकास से है। शिक्षा का यह परिभाषा किसने दिया है? विवेकानंद, महात्मा गांधी, रविन्द्रनाथ टैगोर, टीपी नंद। किसने दिया है? इस परिभाषा को दिया है महात्मा गांधी ने।
कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय बच्चे और बड़ों के शरीर, मन, आत्मा के सर्वतोमुखी विकास से है। महात्मा गांधी ने इस परिभाषा को दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा को लोकप्रिय बनाने हेतु सबसे आवश्यक कार्य है। शारीरिक शिक्षा को लोकप्रिय बनाने हेतु सबसे आवश्यक कार्य है समाज की जागरूकता, निःशुल्क शिक्षा, विस्तृत प्रचार, पर्याप्त छात्रवृत्ति। क्या आवश्यक है इसमें दोस्तों? दो को दो ऑप्शन सही लग रहा है, समाज की जागरूकता और विस्तृत प्रचार, तो इसमें दोनों सही होगा, ए और सी। दोस्तों जनता में शारीरिक शिक्षा के प्रति रुचि उत्पन्न और विकसित करने के लिए उन्हें स्कूलों में आयोजित शारीरिक शिक्षा के कार्यक्रमों से पूर्ण रूप से अवगत कराना चाहिए। जनसंपर्क तथा समाज की जागरूकता शारीरिक शिक्षा के प्रचार में प्रमुख साधन है और इसके लोकप्रिय बनाने के हेतु प्रदर्शनियां, खेल दिवस, प्रदर्शन रैली, रेडियो, दूरदर्शन, पंपलेट आदि का प्रयोग किया जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल प्रबंधन है क्या है? कला है कि विज्ञान है कि कला और विज्ञान दोनों है कि कोई नहीं है? तो दोस्तों खेल प्रबंधन कला और विज्ञान दोनों है। कैसे है कि खेल प्रबंधन विज्ञान एवं कला दोनों है? शारीरिक शिक्षा कला है या विज्ञान, इसका निर्धारण करने से पूर्व उन सिद्धांतों का परीक्षण कर लेना आवश्यक है जिन पर शारीरिक शिक्षा आधारित है। कुछ सुंदर ढंग से किए जाने वाले काम को कला के रूप में वर्णित किया जाता है। जो लोग सुंदर ढंग से काम करते हैं वे कलाकार कहलाते हैं। शारीरिक शिक्षा को एक विज्ञान कहा जाता है क्योंकि यह विभिन्न स्रोतों से अपने सिद्धांतों की रचना करती है, जैसे एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, मानसिक स्वच्छता, मनोविज्ञान, जैव यांत्रिकी आदि, जो मानव एवं उसके क्रियाकलापों को समझने में काफी मदद देते हैं। इन विज्ञानों ने ही शारीरिक शिक्षा के लिए एक वैज्ञानिक आधार खड़ा किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल का प्रयोग किए बिना किसी समूह से वांछित कार्य करवाने की योग्यता को कहते हैं। क्या कहते हैं? अधिशिक्षा के नेतृत्व के निर्णय की प्रशिक्षण। तो यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा नेतृत्व। बल का प्रयोग किए बिना किसी समूह से वांछित कार्य करवाने की योग्यता को नेतृत्व कहते हैं। इस परिभाषा को दिया है आलफोर्ड तथा बेटी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य है शारीरिक, गामक, मानसिक, मानवीय संबंधों का विकास करना। यानी शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य है शारीरिक विकास, गामक विकास, मानसिक विकास एवं मानवीय संबंधों का विकास करना। यह कथन किसका है? चार्ल्स बूचर का, जेबी नेस का, हैगमैन का, कैसिडी का, किसका है? ये है आपका चार्ल्स ए बूचर का। ठीक है, किसका उद्देश्य है शारीरिक शिक्षा का? चार्ल्स ए बूचर का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, खेल क्रीड़ाओं से बल, गति, संतुलन के कौशल, नैतिकता और संवेगों पर व्यक्ति नियंत्रण करता है, यह कथन किसका है? अरस्तु, प्लेटो, सुकरात, रूसो, किसका कथन है यह? ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा रूसो। रूसो ने कहा है कि खेल क्रीड़ाओं में से बल, गति, संतुलन के कौशल, नैतिकता एवं संवेगों पर व्यक्ति नियंत्रण करता है। रूसो जैसे प्रकृतिवादियों ने शारीरिक लाभ के साथ साथ प्राकृतिक नैतिकता का भी साधन स्वीकार किया है। रूसो प्रकृतिवादी कवि हैं, प्रकृतिवादी दार्शनिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन शारीरिक गतिविधियों में शामिल नहीं है तलवारबाजी, रथ दौड़, मुक्केबाजी, फायरिंग। दोस्तों जैसा कि ऑप्शन से विदित हो जा रहा है कि तलवारबाजी, रथ दौड़, मुक्केबाजी तीनों के तीनों प्राचीन शारीरिक गतिविधियों में शामिल थे, बट फायरिंग नहीं था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैं एक मरीज हूं, मैं एक डॉक्टर से मिलने गया था जो खुद के कार्यालय पद्धति का मालिक है। इस प्रकार की सेवा को क्या कहा जाता है? निजी चिकित्सा व्यवसायी की केंद्रीय सरकार स्वास्थ्य केंद्र की सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र। जैसा कि दोस्तों आप समझ गए होंगे, सही आंसर भी टिक कर दिए होंगे। इसका एक अपना संस्था होता है, अपना खुद का मालिक होता है, वो क्या होता है? निजी चिकित्सा व्यवसाय, यानी निजी उसका व्यवसाय होता है। तो यहाँ पे चिकित्सा से संबंधित है तो निजी चिकित्सा व्यवसायी, यहाँ पे option number A correct answer हो जाएगा। जबकि केंद्रीय सरकार स्वास्थ्य केंद्र, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, यह सरकारी चिकित्सा के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सेवा योजना एन एस एस किस वर्ष में शुरू हुई थी? तो एन एस एस किस वर्ष में शुरू हुई थी? हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। राष्ट्रीय सेवा योजना national service scheme N S S Bharat सरकार के खेल और युवा मामले मंत्रालय के अंतर्गत आते हैं, आता है। जिसकी शुरुआत महात्मा गांधी के जन्म दिवस पर उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ। इसके माध्यम से सामुदायिक सेवा के साथ छात्रों के व्यक्तित्व विकास पर भी बल दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी बालक द्वारा एक खेल में वीरता का अभिनय किया जाता है तो यह किस प्रकार के खेल में आता है? बौद्धिक खेल, रचनात्मक खेल की स्वच्छंद खेल की संवेगात्मक खेल। तो दोस्तों किसी बालक द्वारा एक खेल में वीरता का अभिनय किया जाता है तो यह किस प्रकार के खेल में आता है? यह संवेगात्मक खेल में आता है, ऑप्शन नंबर डी। वीरता जो शब्द है वह संवेग में आता है, इमोशंस में आता है, इसलिए यहाँ पे संवेगात्मक खेल हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल्यावस्था में व्यवहार सर्वाधिक प्रभावित होता है किससे? साथी समुदाय से, कि परिवार से, कि विद्यालय से, कि उपयुक्त सभी से? तो दोस्तों यहाँ पे option number B correct answer हो जाएगा, परिवार से बाल्यावस्था में व्यवहार सर्वाधिक प्रभावित होता है। यानी कि दोस्तों व्यक्ति व समूह को प्रभावित करने वाली सबसे मुख्य संस्था परिवार ही होता है। यह एक छोटा सा सामाजिक समूह होता है जिसमें माता पिता, भाई बहन, अन्य सगे संबंधी होते हैं। जो बच्चों को सामाजिक बनाने में माता पिता पहले निर्णायक होते हैं। वे न केवल बच्चे के करीब होते हैं बल्कि सबसे गहरा रिश्ता उन्हीं के साथ होता है। माता पिता से वो भाषा और बोलचाल सीखते हैं, उन्हें नैतिक मूल्य सिखाए जाते हैं, वे अपने से बड़े का आदर करना सीखते हैं, वे कई सामान्य अच्छाइयाँ सीखते हैं। बच्चे को दूसरे के साथ, दूसरे का साथ देने, सहन शक्ति, आत्म बलिदान, प्यार, वात्सल्य का पाठ सिखाने को सीखने को मिलता है। परिवार के वातावरण का बच्चे के विकास पर बहुत गहरा असर पड़ता है। समाजीकरण की प्रक्रिया परिवार से ही शुरू हो जाती है। एक क्वेश्चन कई बार पूछता है कि समाजीकरण की प्रक्रिया कहाँ से शुरू होती है? परिवार से ही शुरू होती है। परिवार बुनियाद रखता है तथा संस्थाएं बाद में निर्मित करती हैं। परिवार का असर गहरा होता है। यहाँ पे जान लीजिए कि पूछेगा कि समाजीकरण की प्रक्रिया कहाँ से शुरू होती है, तो परिवार से ही। और बाल्यावस्था में व्यवहार सर्वाधिक किससे प्रभावित होती है, तो परिवार से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से शिक्षक के किस गुण को छात्रों द्वारा सबसे ज्यादा पसंद किया जाता है? आदर्शवादी दर्शन, अनुकंपा, अनुशासन, मनोरंजन। दोस्तों शिक्षक के किस गुण को छात्रों द्वारा सबसे ज्यादा पसंद किया जाता है? तो आदर्शवादी दर्शन, ऑप्शन नंबर ए, यानी आइडियलिस्टिक फिलोसॉफी, आदर्शवादी दर्शन को पसंद किया जाता है बच्चों द्वारा शिक्षकों के गुण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों के विकास की विभिन्न व्यवस्थाओं के दौरान विस्तृत क्षेत्र की गतिविधियों से अनाश्रित कराना चाहिए। बाल्यावस्था, यौनावस्था, किशोरावस्था। बच्चों के विकास की विभिन्न व्यवस्थाओं के दौरान विस्तृत क्षेत्र की गतिविधियों का अनाश्रित यानी उसको शिक्षा देना चाहिए किस समय? बाल्यावस्था, यौनावस्था। ऑप्शन नंबर डी, ए और बी, केवल ए और बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बच्चों की असमानता को समाप्त कर बराबरी लाने वाला माना जाता है, तो क्या माना जाता है? खेल का मैदान, प्रयोगशाला, मंदिर, कक्षा। नहीं दोस्तों, हर जगह असमानता होता है, बट खेल का मैदान में कोई असमानता नहीं होता, इसमें बराबरी लाने का वाला माना जाता है बच्चों को। खेल का मैदान सही रूप से बच्चों की असमानता को समाप्त कर बराबरी लाने वाला माना जाता है, क्योंकि खेल प्रायः नियम के अनुसार खेला जाता है और खेल के नियम में कोई असमानता नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा के व्याख्यात्मक और बौद्धिक विकास के उद्देश्य में व्यक्ति की किस योग्यता को रेखांकित किया गया है?
किसी माहौल में समायोजन की योग्यता, की शारीरिक शिक्षा की व्याख्या और निर्वचन एक विषय के रूप में करने की योग्यता, कि ठीक ढंग से सोचने और समस्या हल करने की योग्यता, कि ज्ञान अर्जित करने और मानसिक रूप से सतर्क होने की योग्यता। यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है कि शारीरिक शिक्षा की व्याख्यात्मक और बौद्धिक विकास के उद्देश्यों में व्यक्ति की किस योग्यता को रेखांकित किया गया है? तो व्याख्यात्मक और बौद्धिक विकास, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक ढंग से सोचने और समस्या हल करने की योग्यता होगा, वही तो बुद्धिमान कहलाएगा, वही तो कहा जाएगा कि ये बौद्धिक स्तर से सही है। तो ठीक ढंग से सोचने और समस्या हल करने की योग्यता, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वास्थ्य के लिए अच्छा पोषण क्यों जरूरी है? भंगिमा के लिए कि हाजिर जवाबी के लिए कि अच्छी आदत के लिए कि विकास के लिए? तो स्वास्थ्य के लिए सबसे अच्छा पोषण विकास के लिए जरूरी है। यहाँ विकास का मतलब है शारीरिक विकास के लिए, ठीक है, शारीरिक मानसिक सभी प्रकार के विकास के लिए। स्वास्थ्य के लिए अच्छा पोषण संतुलित आहार के माध्यम से प्राप्त होता है तथा यह शरीर के समुचित विकास में सहायक होता है। संतुलित आहार से तात्पर्य सही किस्म के भोजन एवं तरल पदार्थों के माध्यम से शरीर के पौष्टिक तत्व व ऊर्जा प्रदान करना, ताकि शरीर की अपनी कोशिकाओं, ऊतकों, अंगों का रख रखाव कर सके और सामान्य बुद्धि विकास को सुनिश्चित बना सके। सुनिश्चित संतुलित भोजन से अभिप्राय है ऐसा भोजन जिसमें हर पौष्टिक तत्व सही मात्रा में हो, यानी कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, मिनरल्स, जल, विटामिन्स, ये सभी उचित मात्रा में हो, वही आपका संतुलित आहार, बैलेंस डाइट या पौष्टिक तत्व कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्रतचारी के संस्थापक कौन हैं? तो व्रतचारी के संस्थापक हैं Guru Daya Dutt, option number D correct answer है। व्रतचारी आंदोलन 1932 में भारत में सामाजिक एवं धार्मिक एवं सामाजिक सुधार के उद्देश्य से चलाया गया था। इसके संस्थापक गुरुदय दत्त हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मनोविनोद से आप क्या समझते हैं? खेलकूद की व्यक्तिगत आनंद, की छोटे खेल की बड़े खेल? तो मनोविनोद से क्या मिलता है दोस्तों? व्यक्तिगत आनंद मिलता है। जब आप खाली समय में होते हैं या अवकाश के समय में होते हैं तो उस समय व्यक्तिगत आनंद या स्वयं को प्रसन्न करने के लिए मनोविनोद किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु में टॉक्सिक सब्सटेंसेज को छोड़ने के लिए विभिन्न उपाय अपनाए जाते हैं, जैसे एनक्लाउजर प्रदान करना, रोशनदान लगाना तथा हवा को शुद्ध करना आदि किस रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों यह संरोधन के रूप में जाना जाता है। Option number A correct answer है, संरोधन यानी कंटेनमेंट के रूप में जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कूल की स्वच्छता की ज़िम्मेदारी किसकी है? प्रधानाचार्य की है कि सफ़ाई कर्मचारी की है कि शिक्षक और विद्यार्थी की है कि इन सब की है? तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, इन सब की ज़िम्मेदारी बनती है स्कूल की स्वच्छता की ज़िम्मेदारी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार का नेतृत्व टीम निर्माण, संघर्ष विघटन और नैतिक विकास पर ध्यान देता है? किस प्रकार का नेतृत्व है? सामाजिक नेतृत्व की, पारदर्शी नेतृत्व की, अधिकारवादी की, कार्य नेतृत्व। यहाँ पे सामाजिक नेतृत्व हो जाएगा। सामाजिक नेतृत्व जो है ऑप्शन नंबर ए, नेतृत्व जो है सामाजिक नेतृत्व टीम निर्माण, संघर्ष विघटन और नैतिक विकास पर ध्यान देता है। इसके द्वारा लक्ष्य प्राप्ति के लिए प्रेरित तथा मार्गदर्शित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रचनांतरणात्मक नेतृत्व शैली है, रचनांतरणात्मक नेतृत्व शैली है। चार ऑप्शन है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा दोस्तों, कि समूह के सदस्यों को स्वास्थ्यपूर्ण हितों से ऊपर उठकर समूह की आम भलाई के लिए अपना भरसक प्रयास करने के लिए प्रोत्साहित तथा प्रेरित करती है संरचनात्मक नेतृत्व शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कूल स्वास्थ्य रिकॉर्डों का उपयोग किया जाना चाहिए केवल चिकित्सा अधिकारी द्वारा, केवल नर्स द्वारा, विद्यार्थी को बेहतर समझने के लिए शिक्षक की मदद हेतु, कि रोगों के निदान में कंपाउंडरों की मदद हेतु। तो स्कूल स्वास्थ्य रिकॉर्डों का उपयोग किया जाना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। विद्यार्थी को बेहतर समझने के लिए शिक्षक की मदद हेतु स्वास्थ्य रिकॉर्डों का उपयोग किया जाना चाहिए। Option number C correct answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम से संबंधित नहीं है? क्या नहीं है? करियर संबंधी परामर्श, स्वास्थ्य संबंधी परामर्श, रिकॉर्ड रखना, साफ़ सफ़ाई, स्वच्छता, रोग का उपचार। यहाँ पे क्या पूछा है कि क्या स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम से संबंधित नहीं है? दोस्तों स्वास्थ्य संबंधी रिकॉर्ड रखना भी है, साफ़ सफ़ाई, स्वच्छता भी है, रोग का उपचार भी है, एक करियर संबंधी परामर्श नहीं है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्कूल स्वास्थ्य शिक्षा कार्यक्रम का भाग नहीं माना जाता है? स्वास्थ्य प्रशिक्षण, स्वास्थ्य निर्देश, स्वास्थ्य सेवाएँ, स्वास्थ्य निरीक्षण। तो दोस्तों स्वास्थ्य निर्देश, स्वास्थ्य सेवाएँ और स्वास्थ्य निरीक्षण, ये तीनों आते हैं स्वास्थ्य शिक्षा कार्यक्रम का भाग में, बट स्वास्थ्य प्रशिक्षण यहाँ पे नहीं आएगा। Option number A correct answer हो जाएगा।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिलता रहे, जिससे आपके लिए मैं डेली बेसिस पे वीडियोज बनाती रहूँ। दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो नेक्स्ट टाइम अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।